नमस्कार आप देख रहे न्यूज़ जैटीन मद्रप्रदेश चतिसगर्द और मैं हूँ सुधीर दिक्षे मद्रप्रदेश की सियासत इस वक्त पूरे देश में चर्चा पर है मुख्य मंत्री का चायन और दो उप मुख्य मंत्री कमोबेश, उत्तरप्रदेश, गुजरात और चतिसगर्द का मॉडल लंबे समय बाद मद्रप्रदेश में लागू हुआ है हमारे साथ एक ऐसी शक्सियत मवजूद है जो पिछले 35 साल से प्रदेश की राजनीती में सक्रिये हैं और पिछले 20 साल से लगातार चुनाव जीत रहे हैं खास बात यह है कि बिजेपी ने एक क्यावन फिजदी वोट शेयर का लक्ष रखा था और हमारे साथ जो शक्स है वो जब भी चुनाव जीत रहे तो उनका वोट शेयर क्यावन से बावन फिजदी से उपर ही रहा है मद्रप्रदेश के डिप्टी सीयम राजजनर शुकलाजी हमारे साथ है सर बहुत स्वागत है आपका दनवाद सब चुनाव से जीतने के बाद बहुत बड़ा मैंडेट मिला है किस तरीके से आप देखते हो यह मैंडेट की क्या वज़ा आप पाते हैं देखे मद्रप्रदेश भारती जन्ता पार्टी के सरकार बनने के पहले बिमारू राजी के रूप में जाना जाता था लाएक टी ना गावो में परियापत बिजली थी शहर भी अदेरे में शाट-ार घंटे से ज्यादा बिजली नहीं रहती थी पानी की समस्या थी सिचाई की समस्या थी बहुत व्यापक काम हुए हैं मद्रप्रदेश में भारति-जंदा पाटी की सरकार जबसे बनी हैं तो के के मामले में तो आप अंदाज लगाई है क्रिशी कर्मर वार्ड लगातार पांची वार छट्वी वार मद्धवदेश को मिला और चौबिस घंटे विजली हमने देना शुरू कर दिया हाइवेज बना दिये तो सुशासन जो भारती जंदा पार्टी का रहा है वो देखने के कॉंग्रेस के लोगों ने लंबे समय अक सत्ता में रहने के बाद कुछ काम नहीं किया है जिन्मेजारी का निर्वंट ठीक से नहीं किया इसलिए बिमारु राज्य की रूप में जाना जाता रहा ये फरक दिखने लगा यदि हम भी काम नहीं करते तो फिर कॉंग्रेस को ल और इसलिए लकातार भारती जंदा पार्टी को जंता का आशिरवाद मिलना है और इस बार आप देखे 20 साल सत्ता में रहने के बाद 18 वर्ष और फिर हमारी सीटे बढ़ जाएं यह कोई छोटा जना देश नहीं है यह प्रो इंकंबेंसी है कॉंग्रेस के लोग एंटी इंकंबेंसी के दम पर चुनाओ जीतरे का सपना देख रहे थे लेकिन यहाँ तो प्रो इंकंबेंसी थी सत्ता के पक्ष में लहर थी और यह सुशासन के कारण है काम के कारण है जनता के कलिनार के जो कारकम चले हैं मोदी जी के जो योजनाई रही है हमारे भारतियांदा पार्टी की जो शुराज सिंग चौहान जी के नेतरत में सरकार रही उनकी जो योजनाई रही है उसके कारण ही ला मिला अपने विकास की बात की एक वाक्या मुझे याद आ रहा है कि भाजपा के राष्ट्री महां सची हूँ कैलाश विजयवर्गे जी जब रीवा में आया थे आपके चिनाव प्रचार के लिए तो उन्होंने कहा था कि राजन शुकला जीन ने रीवा का जो मॉडल तैयार किया है उसको देखके तो मुझे डर लगता है कि कि इंदोर को पीछे न छोड़ दे कैसे आया बदलाविए नहीं रीवा में अमूल चूल परिवर्तन हुआ है पूरा ट्रांस्फॉर्मेशन हो गया है रीवा महानगर दिखने लगा है जो पहले तैसिल से बड़ा नहीं लगता था संभागे मुख्याला होने के बावजूद उसका उसमें हर वो सारी शेहरी सुवधाएं बाइपास हो रिंग रोड हो फ्लाई ओवर्स हो रेलवे ओवर ब्रीज हो उसे शेहर की तस्विर बदली है और यह हमारा अधिकार था कि हम महानगर के रूप में डेवलप हो इतना प्रोटिंशल है हमारे विंद्शेत्र में तेकिन उसके बावजूद हम उतना आगे बढ़ने ही पा रहे थे क्योंकि सरकारों की जो इक्षा शक्ती है वो कमजोर रही लेकिन हमने मजूद इक्षा श लेकिन आज हवाई अड़ा बन के त्यार हो रहा है और अब वही लोग कहने लगे हैं जो एयरलाइन से जुड़े लोग हैं कि इन दोर के बाद आने वाले चार पाज वर्षों में सबसे विजी एरपोर्ट ये दी कोई होगा तो हमारी रीवा का होगा विंद्शेत्र का बहुत बड़ा योगदान होता है कि आपको लगता है इस बार भी वैसा ही कुछ करिश्मा हुआ है विंद्वे में जो भाजपा को भारी बहुमत मिलाए विंद्वे के बहुत बड़े निता के तौर पर आपको लगता है कि विंद्वे को जो मिला है वो पर्याप्तिया और कुछ मिलने की जरूरत है नहीं जब से केंदर में हमारी सरकार बनी प्रदेश में हमारी सरकार बनी तो जो विंद को चाहिए हमारे जो हाइवेज हैं टैनल की जरूती टैनल बनके त्यार हुआ हवाई डे की जरूती हवाई डब बन रहा है और सिंग्रोली से लेके और हमारे स बिन्दशेथितर में एतिहासी काम हुए हैं, बाकी काम चल भी रहे हैं, और विन्दशेथ आने वाले दिनों में आप देखेगा हिंदूस्तान के सबसे सम्त्रजशाली विक्षित पिलागु को की गरूप में जाना जायँगा, इसलिए आपको जाना भी जाता है विंदे के विकास पूरुष के तोर पे आपको देखा जाता है कभी कोई विवाद होता है तो बजाए जुबान से जवाद देने के बजाए आप कामों से जवाब देते हैं नतीजे उसके दिखते हैं, एक सहज़ता दिखती है, बहुत मित्भाशी भी आप हैं, कैसे ये नियंत्रन रखते हैं जब इस तरह के कोई चीजे होती है, कोई विवाद होता है, क्या चल रहा होता मन में की जवाब कैसे दिया जाएं। मैं ध्यान देते हुए, एक एक पल का और एक एक छन का सदूपियों करना क्योंकि समय बहुत तेजी से भागता है। अटल विहारी वाच्पेई जी कहा करते थे कि समय तो बहुत तेजी से भागता है, समय रहते वो जरूरी काम करना जरूरी है, जो जनता के काम आए, देश के काम आए, समाज के काम आए, तो मैं उसी पर लगा रहता हूँ, और मुझे लगता है कि जनता ने यह दिया बदलने के लिए पूरी उर्जा लगाए, अनावशक लोगों के दोरा लगाए गए अनावशक आरोपों का जबाब देना, मैंने कभी उचित नहीं समझा, नहीं मेरे ये किसी पर प्रत्या रोप लगाना भी मेरे आदत में नहीं, यही वजह लगातार काम कर रहे हैं, विं किस तरह के विकास के रास्ते पर आप तरदेश को लेखना चाहें? हम लोग काम करेंगे और केंद में चुकी मोदी जी की सरकार है, तो डबल इंजन की सरकार हो गई, और डबल इंजन की सरकार उन तमाम बड़े लक्षों को प्रावत करने के लिए पूरी ताकत हम लोग लगाएंगे, जैसे कि मोदी जी तो भारत को बना रहे हैं विशु हम लोग बनाएंगे मध्रप्रदेश को हिंदुस्तान के साथ से बहतर राजी, आपको लगता है कि डबल इंजन की जो सरकार के आप बात करते हैं, प्रदान मंत्री नरेंद्र वोदी हमेशा बात करते हैं, डबल इंजन की सरकार का प्रबाव चुनाओं में भी दिखा, कि बागडोर ऐसे लोगों के हाथ में न चली जाए, जो सत्ता प्राप्त करने के बाद इस देश की समस्यों का समधान करने की छंता नहीं रखते हैं, वास्तों में मोदी जी ने अपनी छंता का प्रदर्शन किया है, जिसका लोहा भारत के लोग तो मानते ही हैं, दुनिया क हमसे हमारे देश को खोखले कर रहे थे, दीमक की तरह है, उसके लिए एक ऐसे नेतरत की आवाशक्ता थी, जो ऐसे उलजे हुए मामले को सुल्जा दें, और देश को विकास के राजसे पर तेजी के साथ दोलाने का काम कर सकें, ये काम मोदी जी ने किया, और गरीबों के कल पहुक्ता के समाग में बैढ गए हैं, कि सत्ता के सीर्ष पर बैटकर कोई व्यक्ती जमीन पर रहने वाले जोपड़ी में रहने वाले व्यक्ती के बारे में न न शिर्व विचार कर रहे हैं, बलकि उनकी समस्या का समधान करने का ठोस काम कदम उठा रहे हैं, तो इसलिए उनके दोरा किये गए कारियों के अधार पर देश की जनता फिर से एक बार त्यार है कि मोदी जी को तीसरी बार पधान मंत्री बना के भारत को उस मुकाम तक पहुचाने में हम लोग सहयोग करें जिस मुकाम पर पोचिने का अधिकार भारत को है, भारत को दुनिया का नेतरतों करने की चमता है, उसके लिए एक योग नेतरतों की जो लंबे समय से इंतजार था, उस इंतजार को मोधी जی ने अपने नेतरतों से पूरा किया है. अभी आपने बात की, मुद्दों की जिसमें राम अंदिर के अगर हम बात करते हैं, सनातन की हम बात करते हैं, कभी चुनाओ के दोरान बजरंग बली की बात होती थी, हनुमान जी की बात होती थी, आपको लगता है कि जाती के कुछ मुद्दे या ऐसे कोई मुद्दे वो अच्छे तरीके से करना शुरू कर चुकी है कि भारती जंदा पार्टी की सरकार किस तरीके से देश को उचाईयों पर पहुचाने के लिए समर्पित है और सनातन का जहां तक सवाल है तो सनातन को बढ़ाना सनातन धर्म को कि हमें धर्म से बिमुख होके हम कभी भी बहतर काम भी कर सकते हैं हमें अपने कर्म पर भी भरुसा करना है और हमें इश्वर के क्रपा के लिए प्रयाज भी करना है तो हम सनातन की बात नहीं करेंगे सरदान के मामले में हम पीछे हटेंगे तो एक तुष्टी करन के अधार पर हम देश को रसातल पर ले जाने का अपरात करें इतने लोगों की भावनाएं जुड़ी हुई हैं इतने लोग आस्था से जुड़े हुए हैं अब हमारे देश में गया जिम्मेदाराना बयान देने वालों की भी कमी नहीं है तमिल नाडू के मुखमंदरी के बेटे के दौरा दिया गया बयान की सनातन को उसी तरह से समाप कर देना चाहिए जैसे कोविड और मैलेरिया और डेंगू को समाप किया गया है इस परकार के गया जिम्मेदारा बयान आस्था पर चोट पहुचाने वाले हैं और यदि हमारी हम लोगों के आस्था पर चोट पहुचाएंगे तो लोगों का फिर भरुसा इस परकार से तूटेगा कि सरकार सामाजिक कारें के लिए है विकास के कारें के लिए है लोगों क जिन्दिकी बदलने के लिए हम उनकी आस्था पर चोट नहीं पोचा सकते हैं आज आप देखिए राम मंदिर का मामला जिस को शल्दा के साथ सुल्जा तो उसे देश की को ताकत मिली है यह वो मामले हैं जो देश को कंजोर कर रहे थी एक ताजा आदेश की बात करेंगे डॉ मोहन यादो सीम बने हैं और आपके डिप्टी सीम की शपत लेने का बाद सरकार ने एक आदेश जारी किया है उसकी काफी चर्चा हो रही है आदेश है कि ध्वनी विस्तारक जो यंतरे खास तोर पर धार्मिक स्थोलों पर उन पर एक सीमा के बाद नियंतरन लगाया जाना चाहिए लेकिन कॉंग्रेस इसको मुद्दा बना रही है और यह कहां जा रहा है कि यह एक विशेश वर्ग के लिए आदेश निकाला गया है इसको आप कैसे देखते हैं कि कॉंग्रेस ने हमेसा गया जिबाराना तरीके से हर विशे पर अपनी भूम का निभाती है इसका त इतने दोनी प्रदूशन से सिर्फ एक वर्ग और एक धर्म के लोगों को परिशानी थोड़ी है सभी को परिशानी है तो इससे तो जिससे सभी को परिशानी है उस समस्याक और किसी धर्विशेस के लिए नहीं है सभी धर्मों के लिए कहा है जहां कहीं भी है कान फोडू ध जोनी बच्चों को परिशान करती है बुजोर्गों को परिशान करती है हर वर को परिशान करती है तो इस निर्ना का तो सागत हो रहा है हर जगह मैंने तो मेरे पास तो कई लोगों के फोन आए कि यह बहुत अच्छा पहली बैठक में यह बहुत अच्छा निर्ना लिया गया इसी तरह से जो मांस वगरा सड़क में टंगा के और उसको बेचने का काम होता है, उसे कॉंग्रेस के लोगों के समझ में नहीं आता है कि इसमें जो लोग मांसाहरी नहीं हैं, उनकों कितनी तकलीफ होती होगी, तो इसलिए सबी की चिंता समगर रूप से करना ये सरकार की जि परिफिजन्स हुए हैं, एक बहुत नीजी सवाल है कि लगातार वेस्ट आप रहते हैं, जन प्रतिज़नी के दाते, वक्तिकत समय परिवार के लिए समय तनाव के स्थीति में, राजिन शुकला जी क्या करते हैं, तनाव कैसे दूर करते हैं, परिवार के लिए जब समय नि चलिए हुआ है तो उसके निरवहन रहते हैं लेकिन, आ बीज बीज में कभी हम लोग समय निकालते हैं कि कभी एक-दो दिंग के लिए कहीं छुट्छी में जाएं जायें या अलकर से कभी है कर हैं परिवार के साथ रह के और उनको इसमय दें, लेकिन उतना समय देनी पाते अीक अंखरी सबाल है कि प्रदेश में नई सरकार है बहुत लंबे समय के बाद माच्पा में बहुत सारे परिवर्तन हुए है सरकार की जो योजनाय चल रहे थी वो योजनाय जो है उनसे बड़ी उम्मीदे लोगों को थी क्या वो योजनाय जारी रहेंगी कुछ नहीं योजनाय लेकर आएंगी और विकास का रोड माप जो है वो क्या रहेगा जो योजनाय चल नहीं थी वो भारती जन्ता पार्टी की सरकार के दोरा चलाए गई योजना थी तो वो तो चलेंगी ही, इससे जंता को फाइदा हो रहा है, और विकास तो एक सतत प्रक्रिया है, हम हर छेतर में काम कर रहे हैं, सिचाई को बढ़ाने के छेतर में काम कर रहे हैं, बहुत सी उजनाई चल रही हैं, बिजली के छेतर में काम चल रहा है, सड़कों के छेतर में न जोडते हुए और सिंग्रोली तक जाएगी तो हर छेत्र में इंडस्ट्रिल एडिया की डेवलेमेंट का सवाल है कि नए नए उद्योग्षित्र डेवलप हों जिसे कि हम विक्सित लैंड निवेश्च करताओं को दे सकें और वो मद्रिदेश में आगे निवेश्च करें और दोगे करांदी हो यहां पर विकास के रोजगार के अफसर पैदा हूं तो हर छेत्र में जो काम हम लोगों ने शुरुआत की है उसको अभी लगतार आगे बढ़ाना है और वो बचे हुए काम भी करेंगे और जनता के कल्यान के जो काम चलना है वो भी और आवशक्ता 29 सीटों का टार्गेट भाजपा ने लखा है मक्यमंतरी जो पुर्व मक्यमंतर शिवरासिन चवान जी ने भी कहा कि 29 फूलों की माला पहनाएंगे कितनी सफलता की उमीर आप कर रहे हैं लोग सबाचना हों बिल्कुल मुझे लग रहा है कि 29 सीटे मोधी जी को यदी मिलती ह तो कोई आश्यर की बात नहीं है को कि उनके बराबर कर नेता आप कौन है वो सिर्फ देश के नेता नियुद्या के सारे नेता उनके सामने थोड़ा छोटे दिखते हैं इना बड़ा व्यक्तित हो गया है मोधी जी का और वो यदी इस देश को परम वैभो के सान पर पुचा एक रहताने के लिए मध्र पद्रắt की जंता देगी इसमें कोई शंका नहीं है यह है मंद्रप्रदेश के डिप्टी सियम राजिन रिशुकलाजी जिनों ने कहा कि भारतिय जनता पार्टी को जो बहुमत मिला है वो उसके किये गए कामों को देखते वे मिला है आगे भी भारतिय जनता पार्टी की सरकार जो है वो विकास के नाते आगे बढ़ेगी और जह पुझे नवाद।